चाहिए पाँच किलो राशन, नहीं चाहिए हमें वैक्सीन। narendra modi जुबान पे लगाम दो और इस्तीफा दो। जिस तरीके से प्रधानमंत्री का आज संबोधन हुआ, देश की बात संबोधन, पूरे तरीके से ये संबोधन नहीं छला है। जिस तरीके से मोदी जी ने कह रहे हैं कि 80 करोड़ देश के आम नागरिकों को अनाज देने का काम करेंगे, मोदी जी ये पैसा आपका बाप का नहीं है कि जो देश की जनता को वैक्सीन मुफ्त देंगे। हमारा पैसा, हमारा टैक्स पेयर और 32 मिनट आकर अपनी भाषण दे रहे हैं। हमको मोदी जी देश की जनता को गुमराह मत कीजिए। और एक और बात बता दूं, ये जो 80 करोड़ लोगों को राशन की मुहैया कराने की बात चल रही है, ये मेन स्ट्रीम मीडिया के लिए बोटी है। ये मीडिया अब जाकर क्या करेगी, उत्तर प्रदेश में चुनाव है पिछले साल, अगले साल, तो अब देश की मीडिया क्या करेगी, मोदी जी ने 80 करोड़ भूखे को खाना देने का योजना बनाया, मुफ्त वैक्सीन देने का काम किया। अरे भाई, चुनाव लड़ने के लिए ये घोषणा कर रही है सरकार, तैयारी कर रही है। आप एक बात बताइए ना, जब इस देश में लोग पाँच हजार का ऑक्सीजन की ज़रूरत थी, दो हज़ार के ऑक्सीजन की ज़रूरत थी, तो उस समय ये सरकार देने का काम नहीं की थी। पाँच सौ रुपये का रेमडेसिविर इंजेक्शन देने की ज़रूरत हुई थी, तो उस समय ये सरकार ने नहीं देने का काम किया। जब एक आईसीयू बेड की ज़रूरत थी इस देश के नागरिक को, तो ये सरकार देने का काम नहीं किया। जब वेंटिलेटर देने की ज़रूरत थी तो ये सरकार ने नहीं देने का काम किया। लेकिन अब क्या कर रही है सरकार, जुमला दे रही है। देश की जनता मूर्ख बनने वाली नहीं है। आप लॉकडाउन तो खुलने दीजिए, ये सरकार को आईना दिखाने का काम किया जाएगा और पूरे देश की जनता सड़क पर आने का काम करेगी। देश की जनता मूर्ख नहीं बनेगी। 2014 से तुम तो मूर्ख बनाते आ ही रहे हो कि हर साल दो करोड़ रोजगार नहीं मिला, दो करोड़ हर देश के आम नागरिक को पंद्रह लाख खाता में जाएगा। क्या हुआ? ये मोदी जी जो कहते हैं उसका उल्टा होगा। हमको तो लग रहा है कि अस्सी करोड़ कह रहे हैं कि हर राशन पहुंचाएंगे, ऐसा ना हो कि अस्सी करोड़ लोगों के घर से राशन छीन ले मोदी जी।
amit shah कह रहे हैं कि हमारी सरकार ने सफलतापूर्वक जंग लड़ी है कोरोना से।
दुनिया में एक बात बताइए ना, दुर्भाग्य है हमारा कि हमारा देश का गृह मंत्री amit shah है, ताड़ी पार। एक बात बताइए ना, नेपाल जैसा देश, भूटान जैसा देश, पाकिस्तान जैसा देश, बांग्लादेश जैसा देश अभी भी कोरोना से काबू से बाहर था, लेकिन हमारे देश में बेकाबू था कोरोना। वहाँ के छोटी छोटी देश हमारे देश को मदद कर रही है। इससे इससे शर्म की बात है क्या? 2008 में पूरे हमारे देश के सामने पूरे दुनिया में आर्थिक मंदी आया। उस समय के वर्तमान प्रधानमंत्री, पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने देश को आर्थिक हालात से बाहर निकालकर देश को आगे बढ़ाने का काम किया। लेकिन हमारे देश में क्या हुआ, एक दुनिया में महामारी आई, पूरा देश अपने कोरोना को काबू कर लिया, लेकिन हमारा प्रधानमंत्री क्या किया, ताली और थाली पिटवाने का काम किया, मोमबत्ती जलवाने का काम किया, दिया जलाने का काम किया, टॉर्च जलवाने का काम किया। क्या इससे कोरोना भाग गया क्या? पिछले साल आपने देखा होगा जिस तरीके से तबलीगी जमात पे उंगली उठा रही थी सरकार कि तबलीगी जमात के लोग कोरोना फैलाए हैं, क्या हुआ? ये सरकार कहीं ना कहीं देश के लोगों को गुमराह कर रही है, लेकिन देश की जनता गुमराह नहीं होने वाली है। वक्त कर रही है, समय का इंतजार कर रही है और ये सरकार को उखाड़ फेंकने का काम किया जाएगा।
आप युवा हैं और अभी हमने देखा है कि yogi adityanath का जन्मदिन था, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री, उसको भी जो है यूपी बेरोजगार दिवस करके जो है बना दिया है युवाओं ने। इससे पहले प्रधानमंत्री के जन्मदिन को भी राष्ट्रीय बेरोजगार दिवस बना दिया था। किस तरह से देखते हैं ये?
देखिए, दुर्भाग्य है कि हमारे उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री आदित्यनाथ yogi जी है। जिस तरीके से साढ़े चार साल में युवाओं को ना देखते हुए उन्होंने काम किया, इसलिए उत्तर प्रदेश के युवाओं ने निर्णय लिया कि हम प्रधानमंत्री के दिन बेरोजगारी दिवस मनाएंगे और उत्तर प्रदेश को सरकार को यह तमाचा मारेंगे कि साढ़े चार साल में आपने रोजगार का काम नहीं किया, बल्कि आप नाम बदलने का काम किया, बल्कि आप हिंदू मुस्लिम करने का काम किया, बल्कि बैकवर्ड फॉरवर्ड करने का काम किया, बल्कि अपने राज्य के लोगों पर अत्याचार करने का काम किया। आप यही kisanandolan की बात कर लीजिए ना, आप देखे होंगे छः महीने पहले जब उत्तर प्रदेश के राज्य से किसान जब बॉर्डर पे आते थे तो ये आदित्यनाथ yogi की सरकार क्या करती थी, उनको नोटिस भेजने का काम करती थी, उन पर एफआईआर करने का काम करती थी, उनको जेल में भेजने का काम करती थी। ये पूरे तरीके से तानाशाह है ये सरकार। एक बात सुन लीजिए, हर पत्थर चमकदार नहीं होता और हर भगवा पहनने वाला बाबा नहीं होता। ये उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री बाबा नहीं ढोंगी है और वक्त आ चुका है कि इसको लखनऊ की सड़कों पर भगाकर गुफा में भेजने की ज़रूरत है, इसको जंगलों में भेजने की ज़रूरत है, क्योंकि बाबा वही हो सकता है, सन्यासी वही हो सकता है जो दुनियावी चीज़ों से बाहर होता है। और रामदेव बाबा को जानते ही हैं, 2014 से पहले क्या कहते थे, आपको पता है क्या कहते थे? देश की जनता से टीवी स्टेडियम बैठ के कहते थे, देश के आम नागरिकों आप काम धंधा छोड़िए, योगा कीजिए, वो योगा कीजिए। देश की जनता ने क्या काम किया? काम धंधा छोड़ दिया, योगा शुरू करने दिया। तो अब रामदेव बाबा क्या किए, देश की जनता को योगा में फंसाकर वो पतंजलि का सामान बेचकर अपना काम धंधा शुरू कर दिया। सारा कंपनी चौपट हो गया और पतंजलि के करोड़ों मालदार हो गया। आज देखिए ना, देश में बड़ी बड़ी छोटी छोटी कंपनियां बंद हो गई, लेकिन कोरोना काल में हमारा पतंजलि कहाँ चल गया? और वो कंपनी जो गोबर बेचता है, मूत बेचता है, क्या उससे अगर अच्छा होता तो उसका सहयोगी बालकृष्ण क्यों एम्स में भर्ती हो जाता? देश की जनता को मूर्ख मत बनाइए, अब देश की जनता मूर्ख बनने वाली नहीं है।
प्रज्ञा ठाकुर जैसे लोग तो गाय को, गाय के गोबर गोमूत्र को भी कोरोना का इलाज बता रहे हैं।
अरे देखिए, उन लोग का बात मत कीजिए भाई। दुर्भाग्य है कि हमारा संसद में जहां पॉलिसी बनता है, जहां कानून बनता है, वहां पर ऐसे ऐसे लोग पहुंच चुके हैं जो कलाकार है। भाई देश को बर्बाद मत करो तुम लोग। तुम लोग सांसद बन गए हो तो देश को बर्बाद नहीं करो। अगर तुमको कलाकारी करना है तो जाओ थिएटर में और कलाकारी करो, लोकसभा में पॉलिसी बनाने का काम करो, देश के आम नागरिकों के बारे में सोचो। गाय गोबर बैकवर्ड फॉरवर्ड हिंदू मुस्लिम करने से देश नहीं चलेगा। ये लोग क्या कर रहे हैं, एनएसए का यूएपीए कानून ला दिए। क्या काम आया यूएपीए कानून? जो आंदोलन कर रहा है उस पर डाला जा रहा है, जो आतंकवादी है सांसद में पहुंच जा रहा है। प्रज्ञा ठाकुर कौन है? आप ही सब पूछना चाहते हैं कौन है? माले में ब्लास्ट होता है, आतंकवादी जेल से आती है, सांसद बन जाती है। एक बात सुन लीजिए, देश में ये लोग जिस तरीके से राज चलाने का काम कर रहे हैं, पूरे तरीके से हिटलरशाही और तानाशाही हो चुकी है। अगर हो सकता है हम भी जेल के सलाखों में चले जाएंगे। आपका भी देखिए ना, मनदीप पुनिया जेल चला गया। इस तरीके से देश में ये लोग तानाशाह हो गए हैं, हिटलर की सरकार है। इस सरकार को इस देश से भगाने की ज़रूरत है, उखाड़ फेंकने की ज़रूरत है, तभी हमारा संविधान बचेगा और देश बचेगा।
मुफ्त में राशन और मुफ्त में वैक्सीन, क्या उत्तर प्रदेश में जो विधानसभा चुनाव होने वाले हैं उस पर कोई असर पड़ेगा क्या?
नहीं नहीं, बिल्कुल असर नहीं पड़ने वाला है ना। आप तो कह ही दिया, तीन चीज़ों पे कभी भरोसा नहीं करना चाहिए, पतंजलि के सामान पे, अंधभक्तों के ज्ञान पे और मोदी जी के जुबान पर। ये थुथुन है ना, मोदी जी के भरोसा करने की जरूरत नहीं है। 2000 हम लोग बचपन से सुनते आ रहे हैं। 2020 में विधानसभा का चुनाव हुआ, हमारा देश का प्रधानमंत्री हमारा बिहार गया, बक्सर गया, किला मैदान में भाषण दे रहा है क्या कि जब बिहार में सरकार बनेगी तो बिहार की जनता को सबसे पहले वैक्सीन दिया जाएगा मुफ्त में। लेकिन क्या हुआ, बिहार के लोगों को वैक्सीन मिल रहा है क्या? आप पता करवा लीजिए फोन करके। बिहार में आरा, बक्सर, रोहतास, सासाराम, पटना, गोपालगंज, सिवान, किशनगंज, अररिया, पूर्णिया, कटिहार, तमाम जगहों पर पटना वैक्सीन है ही नहीं, कहीं वैक्सीन नहीं है बिहार में। देखिए ये लोग जुमला फेंकते हैं। एक बाढ़ आया पटना में, अब हॉस्पिटलें तोड़ने तैरने लगी। पीएमसीएच जाकर देखिए ना, बिहार के सबसे बड़ा हॉस्पिटल है, क्या हालात है। ये लोग बर्बाद करने का काम किया है। देखिए देश पॉलिसी से चलेगा, स्वास्थ्य, शिक्षा, रोजगार, रोजी रोटी, कपड़ा, मकान, रोड, सड़क, बिजली, पानी, इससे देश चलता है। गाय गोबर से देश नहीं चलता है। किसी को दबा दोगे नहीं होगा। ये देश रोजगार पर चलेगा, पॉलिसी पर चलेगा, तभी हमारा देश बचेगा। इस बात को सरकार को सोचना चाहिए। ये मोदी जी हमको दिमाग में इनके गोबर भर लिए हैं कि क्या भर लिए हैं। जो इनसे सवाल करेगा वो आतंकवादी हो जाएगा, जो चापलूसी करेगा इनका दोस्त हो जाएगा।